जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों 25 नवंबर से 30 मार्च 2022 तक आठ राशि वालों के पुत्र धन योग के बारे में मैं आपको जानकारी दूँगा। कौन सी वह आठ राशियाँ हैं जिनका योग बहुत ही अच्छा रहने वाला है? आने वाला समय आपके लिए बेहद ही शुभ व लकी रहने वाला है। पुत्र धन, सुख समृद्धि, मान सम्मान, नौकरी में प्रमोशन व शादी के अच्छे योग बनेंगे। कई राशियों के बहुत ही अच्छे योग हैं। कई ग्रहण का राशि परिवर्तन है, जो लगभग आठ राशि वालों की किस्मत बदलेगा। आने वाला समय आपके लिए बेहद ही शुभ और लाभकारी रहने वाला है। सबसे पहले अगर बात करें तो वह है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में धन आमदनी और खर्च का यानी व्यय का दोनों के अच्छे योग बने हुए। आमदनी भी अच्छी होगी तो आपके शुभ कार्यों पर खर्च भी अधिक होगा। वही सूर्य, चंद्र, बुध और शनि, इनका योग जनवरी में रहने वाला है, जो मेष राशि के लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। मेष राशि वालों के अच्छे योग बनेंगे। संतान धन के साथ साथ में नौकरी व तरक्की के भी रास्ते खुलेंगे, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा और आपके लिए गृहस्थ जीवन में भी बहुत ही खुशियाँ आएँगी। आपका परिवार खुशी में रहने वाला है। हर प्रकार के कार्यों में आपको विशेष सफलताएँ भी मिलने वाली हैं। दूसरी राशि जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है, वह है वृषभ राशि। वृषभ राशि को बहुत ही उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। वृषभ राशि के लग्न भाव में राहु, स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। साथ ही वृषभ राशि पर शुक्र और गुरु दोनों की दृष्टियाँ भी रहेंगी। साथ ही शुक्र मंगल का योग भी रहेगा, जो आपके लिए उत्साहपूर्वक यानी आपके मन में आत्म बल पैदा करेगा, जो आपके प्रत्येक कार्य करने में आपको सहयोग मिलेगा। जो भी आप कार्य हाथ में लेंगे वह आप सफलतापूर्वक पूरा करेंगे। साथ ही वाहन आदि का भी योग आपका बना हुआ है, लेकिन वाहन आदि आपको होशियारी से सावधानी पूर्वक ही चलाने हैं। कर्ज से मुक्ति मिलेगी। आने वाला समय आपके लिए बेहद ही चुनौतीपूर्ण भी रहने वाला है। आपके अपने अपनी पराई जैसा व्यवहार कर सकते हैं, कुछ समय ऐसा भी आएगा। साथ ही गृहस्थ जीवन में भी खुशहाली रहेगी।
विशेष आपको ध्यान रखना है, क्योंकि आपके लग्न भाव में राहु रहेगा तो सप्तम भाव में सामने केतु भी रहेगा। छोटी मोटी बातों पर लड़ाई झगड़े मतभेद हो सकते हैं। किसी बात को लेकर के गलतफहमी भी आपस में हो सकती है, जिसको लेकर के काफ़ी झगड़ा बढ़ सकता है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। कोई भी कार्य करें, पूरी सूझबूझ के साथ में आपको करना है। अगली जो राशि है, वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि का योग भी बहुत ही अच्छा है। द्वितीय भाव में चंद्रमा का योग बहुत ही अच्छा रहेगा। अष्टम भाव में शनि और बुध रहेंगे, स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। साथ ही सप्तम भाव में मंगल शुक्र का योग रहेगा। नवे भाव में सूर्य और गुरु का योग रहेगा, जो आपके भाग्य को बदलने वाला है। अगर आप नौकरी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो उत्तम समय आपका आने वाला है। वही संतान के लिए ट्राई कर रहे हैं तो भी आपके लिए समय बेहद ही सुखपूर्वक रहेगा। कई प्रकार के कार्य ऐसे हैं जो आपके अटके हुए हैं, वह कार्य भी आपके संपन्न होंगे। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। मित्रों का, परिवार का सहयोग, साथ ही विद्यार्थियों को विशेष लाभ मिलेगा, महिलाओं को भी विशेष लाभ मिलेगा। गृहस्थ जीवन में खुशहाली रहेगी। हालाँकि बीच बीच में स्वास्थ्य थोड़ा सा आपकी परेशानी आएगी स्वास्थ्य में, थोड़ी सी देखभाल रखें, खान पीन का विशेष ध्यान रखें। अगली जो राशि है, वह है कन्या राशि। कन्या राशि का योग बहुत ही अच्छा आप कह सकते हैं। पंचम भाव में आपके भी योग बहुत अच्छे हैं, जो आपके संतान प्राप्ति में सहयोग देंगे। माता दुर्गा की कृपा आपके ऊपर असीम रहेगी। साथ ही बुद्ध का शुभ योग आपके ऊपर रहेगा। भगवान गणेश जी की कृपा से आपके सभी कार्य बनेंगे। आने वाला समय आपके लिए कई प्रकार के लाभ देगा। धन, संतान, शरीर में निरोगता प्रदान, साथ ही व्यापार में उन्नति और नौकरी में प्रमोशन के चांसेस रहेंगे। कई बार ऐसा समय भी आएगा कि दूसरे लोग आपके प्रत्येक कार्य में अड़चन डालने की कोशिश करेंगे, लेकिन वह कामयाब नहीं हो पाएँगे। आप अपनी पूजा पाठ पर ध्यान दें। अगली जो राशि है, वह है तुला राशि। तुला राशि के लिए भी समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। हालाँकि धन की थोड़ी सी हानि रहेगी, लेकिन कामयाबी भी उतनी ही मिलेगी। भाई, बंधु और मित्रों का सहयोग भी आपको मिलेगा। संतान का सुख आपको मिलेगा। साथ ही व्यापार भी अच्छी उन्नति पर रहेगा। शनि के द्वारा आपका व्यापार क्षेत्र बहुत अच्छा रहेगा। आने वाला समय आपके लिए कई कार्यों में सफलता दिलाएगा और कुछ कार्य ऐसे जिसमें निराशा भी आपको हाथ लगेगी। शनिदेव की आराधना ज़रूर करें आप। साथ ही प्रत्येक शनिवार को शनिदेव का तेल से अभिषेक भी करें, हनुमान जी की पूजा करें। अगली जो राशि है वह है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि, स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें, धन का अच्छा आगमन है, धन का योग बहुत अच्छा है। साथ ही व्यापारिक क्षेत्र बहुत ही अच्छा रहने वाला है नए नए आइडियाज़ आएँगे जो आपके लिए उन्नति करेंगे। विद्यार्थियों को लाभ मिलेगा, संतान का सुख मिलेगा। वही धनु राशि वालों को भी विशेष लाभ मिलेगा। मंगल और शुक्र का योग आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली रहने वाला है। कई प्रकार के कार्य आपको हर्ष देंगे, यानी आपका कार्य जब सफल होगा तो आपको काफ़ी हर्ष होगा। प्रतिदिन भगवान गणेश जी के सामने, बृहस्पति देव के सामने, विष्णु भगवान के सामने और शिव जी के सामने आप दीपदान करें। नहीं तो उनके बारों के हिसाब से आप उनके सामने दीपक जलाएँ, उनके मंत्रों का जाप करें। कुंभ राशि वालों के लिए भी समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। कुंभ राशि वालों को भी विशेष सफलता मिलने वाली है। पुत्र धन, मान सम्मान, उच्च प्रतिष्ठित लोगों के साथ में मेल जोल बढ़ेगा, आमदनी क्षेत्र का दायरा बढ़ेगा, अन्य स्रोत बढ़ेगा, नौकरी और व्यापार भी आपका अच्छा रहने वाला है। पैसा सोच समझ के आपको लगाना है, कहीं भी इन्वेस्ट आप करना चाह रहे हैं तो आप सोच समझ करके इन्वेस्ट आपको करना है। ज़्यादा पैसा कहीं भी आपको खर्च नहीं करना है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। कई ऐसे कार्य हैं जो आपके रुके हुए थे, जिनकी वजह से आपको परेशानी थी, आप संतान को लेकर के टेंशन में थे तो सभी कार्य आपके बनने शुरू होंगे। आने वाला समय लगभग आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। वही मीन राशि वालों को भी विशेष लाभ मिलेगा। ये राशियाँ जो थी मैंने बताई हैं, इनकी जानकारी आपको दी है, ये राशियाँ बहुत ही अच्छी रहने वाली हैं और बहुत सारा कुछ आपको देखने को मिलेगा, बहुत सारी सफलताएँ आपको मिलेंगी, कुछ कार्यों में सफलताएँ मिलेंगी। निराश नहीं होना है, पूजा पाठ पर ध्यान देना है आपको। तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को।